मलाइका, अरोडा और अर्जुन कपूर पिछले कई सालों से रिलेशन्शिप में हैं वही आक्टरस ने अब अपने बेटे अरहान खान के पॉड़कास में अपनी शादी की प्लानिंग पर चुपी दोड़ी है मलाइका, अरोडा और अर्बास खान तलाक के बाद मूववन कर चुके हैं जहां हाल ही में अर्बास ने सेलिबिटी मेकप आर्टिस शूरा खान संग शादी की थी तो मलाइका भी 6-7 सालों से अर्जुन कपूर को डेट कर रही है हाला की मलाइका और अर्जुन के ब्रेक अप की अफवाय भी उड़ती रहती है लेकिन कपल हमेशा अपनी केमिस्ट्री से इन रिमर्स को खारच करते रहते हैं हाल ही में मलाइका अरोडा से पूछा गया था कि उनकी शादी की प्लानी क्या है जानते हैं अक्रिस ने क्या जवाब दिया है तरसल मराइका अरोडा अपने बेटे अर्हान खान के पॉड़कास दम बिरियाने के लेटिस्ट एपिजोड में बतौर गेस्ट शामिल हुई थी रापिड फायर राउंड के दौरान अर्हान ने अपनी मा से उनकी शादी की प्लानी के बारे में सवाल पूछा था अर्हान ने मलाइका से पूछा था कि वे किस देट वेनियों और परसन के साथ शादी के बंदन में बंदेगी इस पर मलाइका ने कहा था कि वह फिलहाल उन सवालों का जवाब नहीं दे सकती और उन्होंने इसके बज़ाए मिर्च खाना चुना उन्होंने आगे कहा कि वह फिलहाल अपनी बहतरीन जिन्दगी जी रही है बॉलिवुड दीवा मलाइका अरोडा और अभिनेता अरजन कपूस सबसे फेमस सेलिबिटी जोडों में से एक हैं वे सोशल मीडिया के साथ साथ पब्लिकली अपनी केमिस्ट्री की चल्किया शेयर करने से नहीं गतराते हैं लेकिन जब भी उनसे उनकी शादी की प्लानिक के बारे में सवाल किया जाता है तो मलाइका और अरजन दोनों चुपी सादे रहना पसंद करते हैं फैंस को इनकी शादी का बेसबरी से इंतजार हैं बता दे कि 19 साल तक शादी शुदा रहने के बाद 2017 में मलाइका अरोडा और अरबास खान का तलाक हो गया था इस जोडी ने 2002 में अपने बेटे अरहन खान का वेलकम किया था तलाक के बाद भी दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त हैं हाल ही में मलाइका को अरबास और उनकी दूसरी पत्नी शूरा संग डिनर डेट पर भी स्पोट किया गया था अर्जुन कपूर के वर्कफरंट की बात करे तो आक्टर रोहिच्छे ठीके कॉप्स यूनियस की फिल्म सिंगम अगेन में विलन की भूमे का निभाते हुए नजर आएंगे इस फिल्म में अच्छे देवकन, करीना कपूर खान, दिपिका पादकोने, रनवी सिंग, अक्षी कुमार, टाइगर श्रॉफ और कई अन्या स्टार्स भी एहम रोल में दिखेंगे वही मलाइका अडोरा की वर्क फंड की बात करें, तो वे हाल ही में अश्रदवासी और फराखान के साथ दान्स रियालिटी शो चलक दिख लाजा सीजन 11 में जज के तौर पर नजर आए थी